सब्सक्राइब करें मेरे चैनल आरेश्टेक राज को और प्रिस करें गंटे का बटन सारे नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका आरेश्टेक राज में मैं राज आप से बात करने वाला हूं कैसे आप अपना इंड्रोइड फोन बेचने से पहले उसको टोटी वाइप कर सकते हैं कुछ प्रोसेस हैं नॉर्मल अगर आप रिसेट करते हैं तो उसके डाटा को रिकवर नहीं किया जा सके step by step इसे हम देखेंगे और यह क्यों जरूरी है इसके बारे में भी बात करेंगे जैसे कि आप जानते हैं अगर आप अपना फॉन बेचना चाहते हैं तो कि चांसे हैं कि उसके जो पॉर्शनल इंफॉर्मेशन हैं आपके जो पॉर्शनल डाटा हैं वो ल नहीं किया जा सकेगा तो सबसे पहले step क्या है अपने micro SD card को जो है वो निकाल दें या फिर कोई भी other extension है जैसे कि otg cable है या फिर extra जो भी आपने अगर आप mobile में add up करते हैं तो उसे आप निकाल दें ठीक है निकालने के बाद अगर आप सबसे पहले निकालने के बाद यह चे निकाल लिया तो आपका SD card कहीं और work नहीं करेगा okay because उस phone से encrypted है तो उसे आप off करें फिर उसको एजेक्ट कर ले निकालने के बाद उसके जो भी internal memory में file से आपके जो आपके पोश्चनल है आप backup चाहते हैं तो आप उसे निकाल ले और उसके बाद उसे totally encrypt कर दें इंक्राइ description process जोगा उसको encrypt करें सारा data आपका encrypt हो जाएगा encrypt में कुछ time लगेगा of course depend करता है कि कितना data आपके phone में stored है उसके बाद encrypt जैसे ही कर देंगे फिर अपने phone से जितने भी आपके account जो Google account Facebook account जितने भी account से login उनको सारे जो account से logout हो जाए एक भी अगर account आप कराता है तो data कुछ अगर उससे recovered होता है तो वह उसके लिए आपके लिए harmful हो सकता है अपकोर्स कि अब साथे कैसे सोचेंगे कि कैसे recoverable है तो recovered कैसे होता है recoverable कैसे है यह आपको यह नहीं समझना है बिकॉज आप हाई लेवल की या फिर एज हैकिंग स्टुडेंट नहीं है या हैकर नहीं है क्योंकि अगर कोई उस चीज को लग जाए कि हम उसे recover करना तो वह बहुत बहुत चोटी काम है बहुत चोटा चीज है वह रिकावर करना तो अगर आप उस लेवल पे नहीं तो प् अब सेटिंग में जाएं है वह इtaćटिंग फौन के सेटिंग में जाएं जाकर वहां backup and reset का एक option होगा तो backup करें और उसमें फ्रेक्टरी डाटा रिचेट करफर्म कर दें इसको करने से आपका टोटल डाटा जोगा वाइप हो जाएगा अब क्या करें जो भी आपकी फ्री से से phone की phone की total space आपकी free हो गई है उसमें कुछ unwanted files डाल दें unnecessary files डाल दें जो की space को भर दे इससे होगा क्या कि जो deleted files हैं आपके वो recovered नहीं किये जासा कि फिर से उन space पे because अगर वो space जस्ट एक बार delete की गई है तो फ्रेस होते हैं कि उनके जो deleted data है recover किये जा सके ऐसे बहुत सारे software हैं बहुत सारे तरीके हैं जिससे recover किया सकता है तो आप उनको unnecessary files से fill कर दें सारे space को और फिर से उसे reset करें जो fifth और six step है इसको आप कुछ तिन चार पांच शे बार कर सकते हैं बार बार जो अगर बहुत ज़्यादा आपके important है बहुत हाई level पर आप एकड़म कंजस्टेट वे में एकड़म data use it means put up किये हुए है पॉर्शनल तो आप तिन चार बार इसे perform कर सकते हैं या दो तीन बार भी enough है इससे होगा क्या कि जो भी unnecessary file उसमें आप restore करेंगे फिर उसके बाद wipe करेंगे तो अगर recovered भी होता है तो वह unnecessary file recovered होंगे जो कि आपका कुछ भी नुकसान नहीं कर पानेगे तो यह कुछ तरीका थे simply आपना phone बेचने से पहले steps करने के लिए because अगर यह steps आप करते हैं तो आप safe रहेंगे आपका data लिक नहीं होगा अगर आपको वीडियो पसंद आए तो please channel को subscribe करना ना भूलें यह बिल्कुल free of cost है फिर मिलेंगे एक नए और next वीडियो में बिल्कुल कुछ नए tricks और नए techniques के सांथ तब तक के लिए thank you, take care, bye bye